नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने YouTube channel में। और दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं vikas lifecare के राइट इशू के शेयर्स के बारे में। ये मार्केट में कब लिस्ट होने वाले हैं जिसके बारे में ऑफिशियल आपको न्यूज भी मिल गई होगी। अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो को जरूर देखिए, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी दोस्तों। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन दबा के जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर आप इस बारे में बोल सकते हैं। दोस्तों vikas lifecare के राइट इशू में अप्लाई किए हुए काफ़ी दिन हो गए हैं और लगातार इसकी डेट बदलती जा रही है। और अब आपके मन में जो सवाल आ रहा है कि कहीं आपके साथ कोई धोखा तो नहीं हुआ है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखें तो सबसे पहले चीज़ क्या हुई थी, जब आर ई शेयर की ट्रेडिंग की डेट बदल दी गई थी, जो कि आपको उससे बहुत लॉस हुआ। और वहीं बाद में इसकी जो लिस्टिंग की डेट है, अकाउंट में शेयर क्रेडिट होने की डेट है, उसे चेंज किया गया। और पहले ये उसी दिन आपको 24 तारीख तक लिस्ट होना था, लेकिन उसको भी नहीं हुआ। और अब जो डेट निकल के आई है वो डेट है आपकी मंडे के दिन। मंडे के दिन बोला गया है कि 100% ये शेयर आपको मार्केट में लिस्ट होते हुए दिखाई दे जाएगा, जो कि है 28 जून की डेट। तो 28 जून को ये लिस्ट हो जाएंगे vikas lifecare के राइट इशू के शेयर, और उसी दिन से आपकी ट्रेडिंग भी शुरू हो जाएगी। तो आपके अकाउंट में 28 जून तक ये शेयर दिखाई देना शुरू हो जाएंगे, आपके डीमेट अकाउंट में आ जाएंगे जिन्हें भी ये शेयर अलॉट हुए होंगे। और वहीं दोस्तों अब आपके मन में होगा सवाल, तब आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों ये फैसला तो आपका आपके मन में है होना चाहिए, क्योंकि आपने अगर राइट इशू के लिए अप्लाई किया है तो कहीं ना कहीं आप यही सोचते हैं कि vikas lifecare जो है अब एफएमसीजी के सेक्टर में आ गई है और यहाँ से जो इसकी परफॉर्मेंस है वो और भी बेहतर होगी और लॉन्ग टर्म में आपके लिए निकाल के देगी बड़ा प्रॉफिट, इसीलिए आपने राइट इशू में अप्लाई किया है। अब दोस्तों एक सवाल और है, जिन्होंने राइट इशू के जो इंटाइटलमेंट शेयर होते हैं उन्हें बाय किया था, तो अगर वो शेयर उन्होंने ना तो किए हैं सेल और ना ही किया अप्लाई, तो उनके पैसे का क्या होगा। तो सिंपल सी बात दोस्तों आपके लिए पहले भी बताई गई है कि जिन्होंने अप्लाई नहीं किया है तो उनके पैसे तो पूरी तरह से गायब हो गए हैं ऑलरेडी, और अब उसका कुछ नहीं हो सकता। और अगर आपने बाय करने के बाद अप्लाई किया है तो आपको है शेयर मिलने के चांस, जहां पे आपके पैसे की रिकवरी हो सकती है। और एक चीज़ के बारे में आपके लिए मैंने शुरू में ही बोला था कि अगर आप आर ई शेयर बाय करने के बाद में अप्लाई करते हैं तो आपके लिए कोई भी प्रॉफिट नहीं होगा, क्योंकि आपने पहले आरई का पैसा पे किया, जो भी अगर एक रुपये ही मान लें तो एक रुपये का पैसा पे किया, साथ में आपने अप्लाई किया और अप्लाई में आपने पैसा पे किया वन पॉइंट एट फाइव रुपीज़, तो आपके लिए ये शेयर पड़ा महंगा, तो इसलिए आपको वहाँ पे कोई खासा फ़ायदा नहीं मिला। और वहीं दोस्तों इस समय अगर vikas life care के प्राइस की बात करें तो तीन रुपये पंद्रह पैसे आपको देखने को मिल रहा है, जो कि आपको आज तीन रुपये दस पैसे और पंद्रह पैसे के बीच ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो अब बहुत से लोगों के मन में एक चीज़ चल रही है, क्योंकि अगर पिछले एक मंथ का चार्ट देखें तो स्टॉक में आपको कोई बड़ी गिरावट देखने को नहीं मिली है, नॉर्मल शेयर की तरह अब इसमें Trading हो रही है। तो अब आपके मन में ऐसा लग रहा होगा कि जैसे अब ये स्टॉक बिल्कुल ऑपरेटर से फ्री हो चुका है और अब यहाँ पे ऑपरेटर इसको मैनिपुलेट करना छोड़ चुके हैं। तो दोस्तों इस गलत फहमी को अब आप बिल्कुल मत पालिए अपने दिमाग में, क्योंकि आप ये बात अभी भूल रहे हैं। ये अभी इसी वजह से इसमें बड़ा डाउनफॉल देखने को नहीं मिला है। जब ये राइट इशू के जो शेयर हैं आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे तो 28 तारीख के बाद आपको इस स्टॉक में Trading दिखाई दे जाएगी सही मायनों में क्या होने वाली है। और वहीं दोस्तों डरने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपने इसमें अप्लाई किया है तो डरना नहीं है, आपने अगर इस स्टॉक को बाय किया है तो डरना नहीं है। आपको देखिए बाय करने का एक ही प्लान था, जो कि आपको दिखता होगा कि लॉन्ग टर्म में कंपनी परफॉर्म करने वाली है बेहतर और आपको देने वाली है अच्छे रिटर्न। तो ऑपरेटर इसको मैनिपुलेट ज़रूर करने वाले हैं, क्योंकि ऑपरेटर के पास सबसे ज़्यादा इसके शेयर हैं और ऑपरेटर ने ही ज़्यादा से ज़्यादा आरई के शेयर बाय करके अप्लाई भी किया होगा। और इसी वजह से क्योंकि वो इसके अपने हाथ से इसकी कमान को छोड़ना नहीं चाहेंगे बिल्कुल भी, क्योंकि अभी जो पब्लिक का इंटरेस्ट है इसकी तरफ बहुत ही ज़्यादा है, इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम है। और अगर मैक्सिमम चार्ट में आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कंपनी को अभी आए हुए भी ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है, इसी वजह से आपको यहाँ पे ये चीज़ देखने को मिल रही है। और अभी इसमें अगर देखें तो मैक्सिमम चार्ट में ये स्टॉक का अब बदल चुका है। आपको यहाँ पे सात मई से ही सिर्फ स्टॉक ये दिखा रहा है, कहीं ना कहीं इसमें कुछ ना कुछ गलत चीज़ आपको देखने को मिले है, क्योंकि आपने बहुत बहुत हाई लेवल पे इसकी बाइंग कर रखी है। तो आपके पास दोस्तों सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है, अगर आपने बड़े लेवल पे इसमें ख़रीदारी कर रखी है तो आप अपना प्राइस एवरेज करें दो रुपये साठ पैसे के नीचे। अब आप बोलेंगे कि दो रुपये साठ पैसे के नीचे क्या ये स्टॉक जाएगा? तो जी हाँ दोस्तों, ये स्टॉक में आपको ज़रूर गिरावट देखने को मिलने वाली है जब इनका क्यू फोर का रिजल्ट आएगा।
वहाँ से इस स्टॉक में आपको लोअर सर्किट भी लगते हुए दिख सकते हैं। लेकिन जो लोग वहाँ से एक सही लेवल पे जाके आपको यहाँ पर भी लेवल बता दिए जाएंगे, तब आप वहाँ से अपना प्राइस एवरेज करके और आराम से लॉन्ग टर्म के लिए बैठ सकते हैं। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि अब जो ये एफएमसीजी के सेक्टर में आए हैं तो यहाँ से अब इनका बिजनेस बढ़ेगा, क्योंकि अभी जो क्यू फोर में इन्होंने कोई खासा बिजनेस नहीं किया है, तो यहाँ पे जो इनका बिजनेस बढ़ेगा उसका सीधा-सीधा बेनिफिट vikas life care के शेयर होल्डर्स को भी होगा, क्योंकि ये जो 50 करोड़ रुपए इन्होंने रेज किए हैं राइट इशू के द्वारा, उनचास पॉइंट कुछ करोड़ रुपए आप 50 मान के चल सकते हैं, तो 50 करोड़ रुपए ये किस तरह से इम्प्लीमेंट करने वाले हैं उसका भी थोड़ा-थोड़ा इन्होंने ब्यौरा आपको दे दिया है। तो इससे आप ये चीज़ तो समझ ही गए होंगे कि vikas life care अब एफएमसीजी को सीरियस मोड में ले रहा है, लेकिन ये जो अपना खुद का प्रोडक्ट नहीं बना रहे हैं, लेकिन उसमें ट्रेड करना शुरू करेंगे, क्योंकि इनका ट्रेडिंग का ही मेन बिजनेस रहा है पुराने टाइम से, जो भी आगे ये शायद उसी चीज़ को कैरी करते हैं या फिर अपने कुछ प्लांट्स भी लगाते हैं, उसके बारे में हमें आगे चल के सोचना होगा, क्योंकि कम से कम अभी कंपनी के लिए आप अगर एफएमसीजी में आने के बाद आपको इनका वन ईयर का बिजनेस तो देखना ही चाहिए। वन ईयर मतलब चार क्वार्टर के रिजल्ट आपको देखने चाहिए, तभी आप वहां से फैसला कर सकते हैं कंपनी किस तरह से अपने बिजनेस को लेकर के चल रही है। तो दोस्तों अब आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। राइट इशू में अप्लाई करने के बाद आपको जो शेयर हैं 28 जून को आपके अकाउंट में आ जाएंगे और तभी उनकी ट्रेडिंग भी शुरू हो जाएगी। वैसे कोई खासा यहाँ पे फ्रॉड तो नहीं हुआ है, लेकिन आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि प्रमोटर लगातार अपनी होल्डिंग कम कर रहे हैं, लेकिन प्रमोटर शायद से कंपनी को चलाने का सोच रहे हैं कि शायद अगर उनके पास 10% होल्डिंग बचती है तो उस 10% की वैल्यू हुई वो आज कंपनी की जो 100% की वैल्यू हो उसके बराबर करना चाहें तो शायद वो 10% भी उनके लिए 100% के बराबर हो जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों आप भी शायद इसमें इतना पैसा अपना लगाएं जिससे आपको लॉस होने पे कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि रिस्क तो हमेशा रहता ही है penny stocks में, और अगर कोई कंपनी का बिजनेस इधर से उधर होता है तो ज़रूर तो रिस्क है तो रिस्क है, लेकिन इतना ही रिस्क कीजिए जो आप हजम कर पाएँ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन जरूर दबाएं।